नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. कर्ज एक ऐसी समस्या है, एक ऐसी बीमारी है जो जिसे भी लग जाती है ना, वो बहुत मुश्किल में पड़ जाता है। क्योंकि कर्ज ऐसी चीज़ है, लोग लेते तो हैं कि चलो भाई साल दो साल में चुकता कर देंगे, पर जब वापस नहीं कर पाते तब परेशानी बढ़ती जाती है। क्योंकि एक सुरसा के मुंह के तरफ के तरह ही इनका ग्राफ बढ़ता जाता है, यानी कि इंटरेस्ट का इंटरेस्ट। और अगर आप प्राइवेट जॉब करते हैं, भगवान ना करे, अगर आपने लोन ले लिया, दस साल के लिए अपना घर ले लिया, गाड़ी ले ली, आपकी जॉब चली गई, कंपनी डूब गई, तब आप क्या करेंगे? कंपनी पैसा लेकर भाग गया, तब ऐसे में भगवान ही मालिक है। लेकिन सिर्फ हनुमान जी इस पृथ्वी के ऐसे देव हैं जो आपको भूमि संबंधी परेशानियों से निजात दिलाते हैं, कर्जों से निजात दिलाते हैं, जीवन की तमाम कठिनाइयों से, संकटों से, परेशानियों से, विपत्तियों से निजात दिलाते हैं। तो आज हम हनुमान जी के उपाय बताएंगे कि कैसे उनको मनाएं कि जीवन से सभी कष्ट ही दूर हो जाए। तो आज बात करेंगे पान के पत्ते से कैसे अपनी किस्मत को आप बदल सकते हैं, कर्जों से मुक्ति पा सकते हैं। सबसे पहले तो आप जो पान का पत्ता लेंगे, बिल्कुल साफ सुथरा हरे रंग का, एकदम साबुत, टूटा फटा हुआ, कटा हुआ, पीलापन लिया हुआ एकदम नहीं होना चाहिए, दाग धब्बा भी नहीं हो, बिल्कुल एक सुंदर सा। अब इस पान के पत्थर का डंठल निकाल दें। अब ये जो पत्ता है पूरा चिकना वाला पत्ता आपको लेना है, हरे रंग का। छोटा पत्ता या बड़ा पत्ता कोई मायने नहीं रखता, इस बात का ध्यान रखिएगा। जब जीवन में कर्ज बहुत परेशान करे तब आप एक उपाय करें। आपको लगे कि तमाम प्रयास करने के बाद भी लाभ नहीं हो पा रहा, धन रेगुलर आ नहीं रहा कि आप कर्जों से मुक्त हो जाएं, तब ऐसे में लाख प्रयास के बाद जब ना उतरे कर्ज, एक पान का पत्ता ले, जैसा हमने बताया बिल्कुल वैसा ही लीजिएगा, उस पर लौंग और इलायची रखें, दो लौंग एक इलायची रखिए, उसी से काम चल जाएगा। इलायची छोटी वाली हरी वाली होगी और सुंदर सा इलायची लौंग लीजिएगा, और लौंग बिल्कुल साबित होना चाहिए। अब पान के पत्ते को मोड़कर बीड़ा बनाइए। अब हनुमान जी के मंदिर में मंगलवार के दिन शाम को जाइए और हनुमान जी को अर्पित करना शुरू कीजिए, और ये लगातार आप कुछ मंगलवार तक लगातार कीजिए, तीन महीने तक कम से कम लगातार करते हुए आप करते रहें और आप देखिएगा कर्ज चुकाने के रास्ते बन जाएंगे। जहां अंधेरा था वहां रोशनी की किरण दिखने लगेगी। इस तीन महीने के अंदर ही कर्ज आप धीरे-धीरे चुकाने भी शुरू कर देंगे, रेगुलर धन आने लगेगा। अब दूसरी समस्या क्या होती है, धन रेगुलर नहीं आ रहा, पैसे कभी आते हैं कभी नहीं आते, कभी व्यवसाय चलता है कभी एकदम ही ग्राहक गायब है। तब ऐसे में आप क्या करेंगे, एक पान का पत्ता लें। अब पान के पत्ते का जो चिकना साइड है उसे नीचे कर लें और जो खुरदरा साइड है यानी पीछे वाला पार्ट उसे ऊपर कर लें। उस पर गुलाब की पंखुड़ियाँ रखिए, कितनी उससे मायने नहीं रखती, दो चार पाँच छः जो मर्जी रख दें। अब दोनों हाथों से माँ दुर्गा को अर्पित करें। हर शुक्रवार के दिन नियम से ये करते रहें, धन आने लगेगा। जो भी अवरोध होंगे वो दूर हो जाएंगे। करके देखें, हंड्रेड परसेंट लाभ होगा। अब हम आपको एक ऐसा उपाय बताएंगे जो जीवन के जीवन में जो बहुत सारे चीज़ें होती हैं, जैसे कि कभी कई बार होता है बेटी का विवाह नहीं हो पा रहा, बच्चे का बेटे का नौकरी नहीं लग रहा, ढंग की लाइफ नहीं बन पा रही, आपका रिटायर तो कर गए हैं पैसे नहीं मिल रहे, कंपनी है बहुत सारी चीज़ों का भुगतान नहीं कर रही, बहुत तरीके के लाइफ में टेंशन होते हैं, शायद गिनती कम पड़ जाए इतने टेंशन होते हैं, और जिनको होते हैं वही जानते हैं। तब ऐसे में क्या करेंगे, अगर आपका काम नहीं बन पा रहा, बना बनाया काम बिगड़ जा रहा है, लगता है अब हो जाएगा, लेकिन अंत समय में आकर काम बिगड़ जाता है। बहुत बड़ा काम जो लंबे समय से रुका हुआ है, तब कभी-कभी होता है अपना मकान आपको नहीं बन पा रहा, आप चाह रहे हैं मकान ले लें पर नहीं हो पा रहा, जॉब करते हैं प्रमोशन नहीं हो पा रहा, शादी नहीं हो पा रही, फाइनल तो हो गई डेट फिक्स नहीं हो रही, तमाम तरह की चीज़ें होती है। एक पान का पत्ता लें, अब उसके चिकना हिस्सा आप नीचे रखें और खुरदरा हिस्सा यानी कि जो पीछे वाला हिस्सा है उसको ऊपर रखें। उस पर दो लौंग रखिए, दोनों हाथों से बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। प्रार्थना करें कि आपके काम में जो रुकावटें हैं वो भी इस पान के पत्ते के साथ बह जाए। दो से तीन महीने के अंदर ही आपके काम बन जाएंगे, आपके काम की रुकावटें दूर हो जाएगी और सफलता जरूर मिलेगी। करके देखिए, हनुमान जी है ना, सब कुछ संभाल लेंगे। तो छोटे-छोटे उपाय बहुत मायने रखते हैं। और अगर आप नियमित रूप से, अब मान लेते हैं चोट चपेट एक्सीडेंट बार-बार होते हैं, आपके घर में बच्चे हैं, बड़े हैं, कोई भी हो सकता है चोट चपेट का शिकार, तब क्या करेंगे? अगर आपका वाहन बार-बार दुर्घटनाग्रस्त हो रहा है तब ऐसे में हनुमान जी के मंदिर जाइए, उनके चरणों का थोड़ा सा सिंदूर ले आइए, किसी भी फूल या बेलपत्र के सहारे आप थोड़ा सा सिंदूर ले आइए। अब इस सिंदूर से आप उस वाहन के बोनट पे स्वस्तिक बनाइए, आप देखिएगा दुर्घटनाएं होने बंद हो जाएंगे। आप चाहे तो इस सिंदूर के का तिलक भी खुद को रोज लगाइए नहाने के बाद। अंग, आप खुद को अंग, आप अनामिका उंगली से लगाइएगा और अगर किसी बच्चे को लगाना है तब अंगूठी से तिलक कीजिएगा। देखिएगा सब कुछ जीवन में अच्छा होने लगेगा। विश्वास नहीं होता है तो करके देखें, हंड्रेड परसेंट फायदे होंगे। फिलहाल विदा लेते हैं। हर हर महादेव। धन्यवाद।